हेलो स्टूडेंट, मैं निखिल कुमार को फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala के द्वारा हर साल की तरह इस साल भी सीजीपीएससी प्री 2022 के टेस्ट सीरीज कंडक्ट कराए जा रहे हैं। CGPSC e-pathshala का यह CGPSC pre test series शुरू होने वाला है आपके 20 नवंबर से। टेस्ट स्टार्ट होगा 20 नवंबर से और इस टेस्ट सीरीज का रजिस्ट्रेशन आज से ओपन हो चुका है। ठीक है, इस टेस्ट सीरीज का रजिस्ट्रेशन आज से ओपन हो चुका है। जो भी स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं वो CGPSC e-pathshala मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस मोबाइल ऐप में जाकर के आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ठीक है, रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट भी आपके 20 नवंबर तक है। 20 नवंबर तक आप अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए और 20 नवंबर से आपके टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको सारा बेसिक इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि आपको जो है टेस्ट, आपको टेस्ट किस प्रकार से देना है, किस प्रकार से टेस्ट ऑनलाइन अटेम्प्ट करना है, किस प्रकार से उस टेस्ट के पीडीएफ को डाउनलोड करना है, टेस्ट कितने बजे शुरू होगा, टेस्ट का टाइम ड्यूरेशन कितना होगा, ठीक है, टेस्ट में टोटल कितने नंबर ऑफ टेस्ट होंगे, वो सारा बेसिक इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराया जा रहा है। ध्यान समझिएगा। देखिए, CGPSC pre test series 2022-23, जिसमें आपको ऑनलाइन अटेम्प्ट भी मिलेगा, यानी कि हर टेस्ट का आपको ऑनलाइन अटेम्प्ट मिलेगा और टेस्ट के बाद टेस्ट के पीडीएफ को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपको दिया जाएगा। इस टेस्ट सीरीज में टोटल आपके 14 टेस्ट, 14 टेस्ट पेपर होंगे, ठीक है, जिसमें से 12 जो आपके टेस्ट है ये सब्जेक्ट वाइज, आगे सारा टेस्ट का लिस्ट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसमें से जो 12 सब्जेक्ट है, जो जो आपके 12 टेस्ट है ये सब्जेक्ट वाइज होंगे, यानी कि आपका Indian history, Chhattisgarh history, Indian geography, Chhattisgarh geography, आपका जो है आपके इकोनॉमिक्स, सारे टॉपिक वाइज जो है आपके टेस्ट होंगे 12 टेस्ट और दो मेगा टेस्ट होगा। दो मेगा मेगा टेस्ट का मतलब एक आपका जीएस का पेपर प्लस एक सीसेट का पेपर, ठीक है। तो टोटल आपके 14 टेस्ट पेपर इसमें सेट किए गए हैं। हर एक टेस्ट पेपर में क्वेश्चन की संख्या जो है ये है आपकी 100, 100 क्वेश्चन होंगे, ठीक है, 100 क्वेश्चन इसमें होंगे। अच्छा हाँ, एक चीज और थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये जो टेस्ट सीरीज है ये केवल हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ही है, ठीक है, यानी कि सारे जो क्वेश्चन पेपर है ये हिंदी में सेट होंगे, ठीक। इसको पहले से ही क्लियर करके बता देता हूं क्योंकि लास्ट टाइम बहुत से स्टूडेंट जो है इस चीज पे ध्यान नहीं दिए थे। वैसे तो मेरे जितने भी आपके टेस्ट सीरीज का जो भी इंफॉर्मेशन डाला जाता है उसमें क्लियरली मेंशन रहता है हिंदी मीडियम ओनली करके, ठीक। तो देखिए, इसमें जो है टोटल 14 टेस्ट आपके पेपर सेट किए गए हैं, जिसमें 12 सब्जेक्ट वाइज और दो मेगा टेस्ट है। हर एक टेस्ट पेपर में 100 क्वेश्चन होंगे। अब आगे आपको लिस्ट दिखाया जाएगा कि कौन कौन से डेट में कौन कौन से टेस्ट है। इसका जो आपका पूरा टेस्ट का जो टाइम शेड्यूल है ये टेलीग्राम चैनल में भी अपलोड कर दिया गया है, ठीक है। टेस्ट स्टार्ट होगा डेट वाइज, अब डेट कौन सा है आगे बताऊंगा। टेस्ट आपका डेट वाइज स्टार्ट होगा। जिस डेट को टेस्ट है उस रोज मॉर्निंग में सुबह साढ़े आठ बजे टेस्ट अपलोड कर दिया जाएगा, ऑनलाइन टेस्ट, ठीक है।
सुबह साढ़े आठ बजे ऑनलाइन टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। जो सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है, यानी कि जो बारह टेस्ट है, इसके लिए आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। अगर मैथ्स और रीजनिंग का टेस्ट है तो उसमें दो घंटे का समय, क्योंकि वो पेपर थोड़ा सा लंबा रहता है, ठीक है। तो इसमें जो है डेढ़ घंटे का समय रहेगा। डेढ़ घंटे का समय मतलब आफ्टर टेस्ट लॉगिन, यानी कि जैसे ही आप टेस्ट में लॉगिन करेंगे उसके बाद ऑटोमेटिकली टाइमर शुरू हो जाएगा और वो टाइमर जो है डेढ़ घंटे का रहेगा या दो घंटे का रहेगा, ठीक है, टेस्ट पेपर के हिसाब से। जो मेगा टेस्ट सीरीज है, यानी कि छत्तीसगढ़ जीएस और सीसेट का जो लास्ट में जो आपका एग्जाम जो टेस्ट होगा वो दो घंटे का रहेगा, ठीक है। इसमें भी टाइमर रहेगा, जैसे ही आप टेस्ट में लॉगिन करेंगे उस टेस्ट के स्टार्ट होने के बाद दो घंटे का टाइमर उसमें ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, ठीक। टेस्ट का जो रिजल्ट है, यानी कि जो रैंक है, वो शाम को सात बजे टेलीग्राम चैनल में अपलोड होगा, ठीक है। शाम को सात बजे टेलीग्राम चैनल में अपलोड होगा और साथ साथ जो टेस्ट का पीडीएफ है, टेस्ट का पीडीएफ भी शाम को सात बजे रिजल्ट आने के बाद ही अपलोड किया जाएगा, ठीक है। जो आपका ऑनलाइन टेस्ट है, ऑनलाइन टेस्ट आपका सुबह साढ़े आठ बजे एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन टेस्ट का पीडीएफ शाम को सात बजे ही आएगा, ठीक है, क्योंकि टेस्ट के पीडीएफ के साथ उसका आंसर की भी अटैच रहता है, तो किसी प्रकार का कोई भी स्टूडेंट नकल ना कर सके, इस कारण से शाम को सात बजे जैसे ही टेलीग्राम चैनल पर आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के साथ साथ आपका टेस्ट का पीडीएफ भी अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। कहां से डाउनलोड करना है टेस्ट पीडीएफ वो भी आगे आपको बताऊंगा। मार्किंग सिस्टम कैसा है, इसका जो मार्किंग सिस्टम है ये है two R minus zero point six seven W, ठीक है, यानी कि एक क्वेश्चन करेक्ट होने पर आपको दो नंबर मिलेंगे, अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो उसमें से पॉइंट सिक्स सेवन मार्क्स जो है ये कट हो जाएंगे, ठीक है। ये जो है आपका जो निगेटिव मार्किंग है वो है आपका एक तिहाई, एक तिहाई निगेटिव मार्किंग है। इसका मतलब ये मत सोचिएगा कि 0.33, जी नहीं, एक तिहाई जो है ये निर्धारित अंक का एक तिहाई मार्क्स जो है ये कट होता है। तो निर्धारित अंक कितना है, एक क्वेश्चन का दो है, इसका एक तिहाई कितना होगा, इसका एक तिहाई होगा 0.66 या 0.67, ठीक है। तो ये है आपका मार्किंग सिस्टम। ये मार्किंग सिस्टम जो आप टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे उसके बाद ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होकर के वो आपको पूरा का पूरा मार्क्स उसमें बता देगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, टेस्ट जब सुबह साढ़े आठ बजे आपका शुरू होगा, टेस्ट जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे उस दौरान जब आप टेस्ट दे रहे हैं, जब डेढ़ घंटे का टाइमर ऑन है, उस दौरान आप नहीं किसी से कॉल में बात कीजिएगा, ना ही टेस्ट को छोड़ करके कहीं जाइएगा और ना ही मोबाइल ऐप से बाहर आना है। क्योंकि ये तीनों कंडीशन में कई बार क्या होता है, कॉल आता है, कॉल अटेम्प्ट करते हैं, उस दौरान में टेस्ट ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा, दूसरा अटेम्प्ट आपको बाद में मिलेगा, तुरंत आपको अटेम्प्ट नहीं मिलेगा कि आप ये बोलेंगे सर बाय मिस्टेक हो गया, या फिर गलती से आप क्या करेंगे, कोई आपको काम, आ, कोई अर्जेंट काम आ गया, आपने मोबाइल ऐप को जो है क्लोज कर दिया, तो भी ऑटोमेटिकली टेस्ट सबमिट हो जाएगा और जितना आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा वो ऑटोमेटिकली हमारे पास रिकॉर्ड में आ जाएगा।
ठीक है, या फिर आप जो है मोबाइल का कोई दूसरा यूज कर रहा है, यानी कि मान लीजिए कोई दूसरा आप ऐप चला रहे हैं या गूगल में कोई सर्च कर रहे हैं, क्योंकि क्या होता है जनरली ये जो मोबाइल ऐप है ये चीटिंग से थोड़ा सा ये उसके माइंडसेट ऐसा रहता है कि अगर आप कोई दूसरा मोबाइल ऐप यूज कर रहे हैं तो जनरली आप गूगल में सर्च कर रहे हैं आंसर। तो जब कभी भी आप टेस्ट देने के लिए बैठेंगे और आपका एक बार अगर टाइमर एक्टिवेट होगा तो इस टाइमर के एक्टिवेट होने के बाद आप जो है मोबाइल ऐप को छोड़ करके कहीं दूसरा चीज एक्सेस मत कीजिएगा या कॉल अटेंड मत कीजिएगा। अब देखिए यहां पर जो है अब बहुत से लोगों का एक क्वेश्चन रहता है कि सर जिस डेट में एग्जाम है उस रोज साढ़े आठ बजे टेस्ट शुरू होता है तो साढ़े आठ बजे ही टेस्ट देना जरूरी है क्या? जी नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए टेस्ट आप जब चाहे, जिस भी समय चाहे, जिस भी डेट में देना चाहे उस डेट में आप टेस्ट दे सकते हैं। टेस्ट शुरू हो रहा है आपके 20 नवंबर से, ठीक है, और ये टेस्ट चलेगा आपके 31 जनवरी तक, 31 जनवरी 2023 तक ये टेस्ट चलेगा। तो आप जब चाहे तब उस टेस्ट को अटेम्प्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन जो टाइम शेड्यूल बना है इस टाइम शेड्यूल में टेस्ट अपलोड होगा सुबह साढ़े आठ बजे हमारे तरफ से टेस्ट पेपर ऑनलाइन टेस्ट इसमें अपलोड कर दिया जाएगा। और ये जो टेस्ट है, देखिए अब क्या होता है ना, बहुत से जो स्टूडेंट है वो जॉब में रहते हैं, हर किसी स्टूडेंट का पर्टिकुलर इस टाइम में आकर के टेस्ट अटेम्प्ट कर पाना पॉसिबल नहीं होता, इसलिए इसमें टाइमर सिस्टम रखा गया है। आप जो है जिस डेट में टेस्ट है, मान लीजिए 20 नवंबर को अगर आपका टेस्ट है तो 20 नवंबर को सुबह साढ़े आठ बजे हमारे द्वारा टेस्ट पेपर अपलोड कर दिया जाएगा और आप जो है शाम को पांच बजे तक, ठीक है, उस डेट में शाम को पांच बजे तक आप टेस्ट अटेम्प्ट कर लीजिएगा। पांच बजे के बाद छह बजे से लेकर छह बजे से जो है हम रिजल्ट बनाना शुरू कर देते हैं और सात बजे आपका जो रिजल्ट है ये टेलीग्राम में पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। यानी कि जो स्टूडेंट सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर के शाम के पांच बजे के बीच में टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे उन्हीं का रिजल्ट, ठीक है, उन्हीं का जो रिजल्ट है वो आपका टेलीग्राम में अपलोड होगा, ठीक, सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर के पांच बजे के बीच में जो अटेम्प्ट करेंगे, ठीक। और जो स्टूडेंट अटेम्प्ट नहीं कर पाए हैं वो भी टेस्ट दे सकते हैं, लेकिन पांच बजे के बाद अगर कोई स्टूडेंट टेस्ट देता है तो उसका रिजल्ट और उसका रैंक, देखिए रिजल्ट तो आपका पर्टिकुलर आपने कितने स्कोर किया पता चल जाएगा, लेकिन रैंक आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है, क्योंकि सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर पांच बजे तक के जितने भी स्टूडेंट ने जो अटेम्प्ट किया है टेस्ट, उन सभी का डाटा कलेक्ट करके ही रिजल्ट बनाया जाएगा, ठीक है। तो जो है पांच बजे से पहले अटेम्प्ट करने का ट्राई कीजिएगा। बाकी आप टेस्ट पेपर कभी भी सॉल्व कर सकते हैं, चाहे जो 20 नवंबर का टेस्ट पेपर है उस 20 नवंबर के टेस्ट पेपर को आप 30 नवंबर को ही क्यों ना सॉल्व करें, ठीक है, ये कंडीशन है। हो सकता है आपने टेस्ट अटेम्प्ट नहीं किया है, आप कभी भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन अगर रैंक देखना है, रैंक देखना है तो आपको उसी डेट में सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर के शाम के पांच बजे तक आपको टेस्ट अटेम्प्ट करना होगा और उतने ही स्टूडेंट का रैंक जनरेट होता है, ठीक है। ये सारा जो आपका जो डाउट है वो सारा चीज बता रहा हूं मैं कि टेस्ट कैसा होगा, किस प्रकार से होगा, जनरली डाउट रहता है, ठीक है।
अब देखिए, अब थोड़ा सा टेस्ट का टाइम टेबल देख लेते हैं। ये टोटल आपके 12 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है, ठीक है। हर एक टेस्ट पेपर में आपके 100 क्वेश्चन है, हर टेस्ट पेपर में आपके 100 क्वेश्चन है। 12 टॉपिक वाइज टेस्ट की अगर हम बात करें तो भारतीय इतिहास है, छत्तीसगढ़ का इतिहास है, भारत का भूगोल है, छत्तीसगढ़ का भूगोल है, भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था, और इसे में, इसी में ही आपका पंचायत भी होगा, ठीक है। इसी में जो है आपका पंचायत भी होगा, ग्राम पंचायत और नगरीय निकाय, ये भारतीय संविधान में आएगा, ठीक है। नगरीय निकाय आपका जो स्थानीय निकाय है, पंचायत और नगरीय निकाय, ये दोनों के दोनों आपके भारतीय संविधान के अंदर का, अंदर कवर होंगे। उसके बाद छत्तीसगढ़ की जनजाति, लोककला, संस्कृति, पर्व, साहित्य, फिर हिंदी और छत्तीसगढ़ी बोली एवं भाषा, ये सीसेट का टॉपिक है। भारत छत्तीसगढ़ एवं भारतीय अर्थव्यवस्था, ठीक है, इसमें आपका छत्तीसगढ़ इकोनॉमिक सर्वे कवर होगा, छत्तीसगढ़ बजट कवर होगा और केंद्रीय बजट कवर होगा, ठीक, इससे जो है क्वेश्चन बनेंगे। इसके अलावा आपका सामान्य विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण, इसमें जो है आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, आपका बायो, टेक्नोलॉजी, इन्वायरमेंट, इससे क्वेश्चन बनेंगे। मैथ्स, रीजनिंग और आपका नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर, और ट्वेल्थ नंबर का आपका टेस्ट रहेगा छत्तीसगढ़ करंट अफेयर। तो ये 12 टॉपिक वाइज है, ठीक है, 12 जो है ये टॉपिक वाइज है। और लास्ट में आपका मेगा टेस्ट एक ही डेट में होगा, 31 जनवरी को। इसका टाइम आपको बता दूंगा। एक टेस्ट रहेगा आपके सुबह 8:30 बजे रहेगा, ठीक है, 8:30 बजे से लेकर के 2 घंटे का समय, यानी कि लगभग आपका समझ लीजिए 10:30 बजे तक। और ये टेस्ट रहेगा आपका 11 बजे से लेकर के ये रहेगा 2 बजे तक, ठीक। एक ही दिन में जो दोनों टेस्ट पेपर इसमें मेगा टेस्ट में कवर होंगे। ये आपका लास्ट टेस्ट पेपर रहेगा, ठीक। अगर हम डेट की बात करें, देखिए यहां पे जो टेस्ट का अगर आप डेट देख रहे हैं तो इसमें 6 डेज का गैप है, 6 डेज, 6 डेज, छह छह दिन का इसमें गैप दिया गया है, ठीक। 6 दिन का गैप इसलिए दिया गया है ताकि आप तैयारी करके अच्छे से एक पर्टिकुलर टॉपिक को रिवाइज करके टेस्ट अटेम्प्ट कर सके। देखिए टेस्ट अगर आप देखेंगे ना तो टेस्ट आपका शुरू हो रहा है कब से, 20 नवंबर से शुरू हो रहा है टेस्ट, और ये टेस्ट एंड हो रहा है 31 जनवरी को, और फरवरी में तो आपके एग्जाम रहते हैं। आपको 6-6 दिन का समय दिया जा रहा है ताकि एक आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट को अच्छे से तैयार करके उस टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। देखिए ये जो टेस्ट सीरीज होता है ना, कई स्टूडेंट कहते हैं कि सर टेस्ट सीरीज से क्वेश्चन फंसेंगे नहीं फंसेंगे। देखिए कोई भी टेस्ट हो, मैं पर्टिकुलर अपने CGPSC e-pathshala के टेस्ट सीरीज की बात नहीं कर रहा हूं, आप कोई भी टेस्ट सीरीज अगर आप ज्वाइन करते हैं तो इस उद्देश्य से ज्वाइन मत किया कीजिए कि इससे क्वेश्चन एग्जाम में फंसेंगे, ठीक है।
ये अगर कोई ऐसा दावा भी करता है कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट या कोई आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, तो वो आपको बेवकूफ बना रहा है। मैं भी ये दावा नहीं करता। देखिए, ऐसा हुआ है कि जनरली पर्टिकुलर किसी एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, या फिर हमारे भी जो सीजीपीएससी प्री के द्वारा जो टेस्ट सीरीज कंडक्ट कराया जाता है उससे भी क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं, लेकिन आगामी एग्जाम में आएगा यह दावा करना बेवकूफी वाली बात है। और इस उद्देश्य के साथ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना यह उससे भी बड़ी बेवकूफी वाली बात है। ठीक है, तो टेस्ट सीरीज देखिए, टेस्ट सीरीज क्या होता है, इसमें क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं और उस नंबर ऑफ स्टूडेंट के बीच में आप अपना कौन सा पोजीशन लाते हैं ये देखने के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया जाता है। देखिए, कोई भी टेस्ट सीरीज से क्वेश्चन फंसेंगे ये एकदम बेतुका सवाल है। हाँ, क्वेश्चन फंस सकते हैं, ये एक संभावना है। वो एग्जाम कंडक्ट होने के बाद, पूरा पेपर कंप्लीट होने के बाद पता चलता है कि इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज से क्वेश्चन आए हैं। लेकिन कोई पहले से दावा करता है कि हमारे टेस्ट सीरीज से इतने क्वेश्चन आएगा तो वो बेवकूफ बना रहा है। टेस्ट सीरीज जो है ये अपने सेल्फ इवेल्युएशन के लिए, मतलब आपको, आप स्वयं जो है, जो नंबर ऑफ जो स्टूडेंट जो इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे उन सभी के बीच में एक particular set of question paper रखा जा रहा है। उस 100 क्वेश्चन को आपका माइंडसेट किस प्रकार से सॉल्व करके कितना रैंक लाता है, कितना स्कोर करता है, और वही दूसरा स्टूडेंट कितना स्कोर करता है, और आप उस, आ, उस स्टूडेंट के ग्रुप में कौन से रैंक अपना लाते हैं, यह आपके प्रिपरेशन को बताएगा कि आप पर्टिकुलर जो सेट ऑफ जो नंबर ऑफ जो स्टूडेंट का जो ग्रुप है उसमें आप कौन से पोजीशन पर है। ये इसलिए ज्वाइन मत कीजिएगा कि इससे क्वेश्चन फंसेंगे, ये, ये प्रैक्टिस के लिए है, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, उस स्टूडेंट में आप कौन सा रैंक लाते हैं। पहले से कोई, कोई क्वेश्चन को प्रिडिक्ट करना कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। देखिए जनरली क्या होता है, जो टेस्ट पेपर सेट किए जाते हैं प्रीवियस में जितने भी एग्जाम हुए हैं, ठीक है, साल भर में आपको जो भी एग्जाम हुए होंगे, जिसने जो पीएससी ने जो कंडक्ट कराया है उसके एनालिसिस के बेसिस पे, यानी कि जो क्वेश्चन पूछे जाने का जो ट्रेंड चल रहा है उसके आधार पे टेस्ट पेपर सेट किया जाता है। ठीक है, वो पीएससी जो ट्रेंड फॉलो कर रहा है उसके आधार पे टेस्ट सीरीज बनाया गया है। और उस पर्टिकुलर जो, जो पीएससी जो ट्रेंड फॉलो कर रहा है उस, उस वो जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उस क्वेश्चन को एक स्टूडेंट किस प्रकार से अटेम्प्ट कर रहा है और आप अपना कितना स्कोर कर रहा है और कितना रैंक ला रहा है, यह देखना होता है। ठीक है, जैसे कि अभी हमारा सब इंस्पेक्टर का जो आपका टेस्ट सीरीज हुआ, उससे पहले पटवारी का भी हुआ था, उससे पहले असिस्टेंट प्रोफेसर का भी हुआ था। नंबर ऑफ स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं। अब उसमें क्या है, आपको यह देखना रहता है कि आपने उस टेस्ट में कितना स्कोर किया है और आपका उस नंबर ऑफ ग्रुप में, उस नंबर ऑफ स्टूडेंट में आपकी रैंकिंग क्या है।
आप उस स्टूडेंट के ग्रुप में किस कौन सा पोजीशन ला रहे हैं, ठीक है। तो इस उद्देश्य से अगर टेस्ट देखिए, टेस्ट सीरीज क्या है, ये प्रतिस्पर्धा है, बहुत सारे छात्रों के बीच, छात्र छात्राओं के बीच प्रतिस्पर्धा है, ठीक है। उसमें आप अपना स्कोर लाएंगे और एक पर्टिकुलर रैंक आपको दिया जाएगा। यह है आपका टेस्ट सीरीज, ठीक। हर एक टेस्ट सीरीज में छह दिन का समय दिया गया है, सिक्स डेज, बहुत ज्यादा समय होता है, ठीक है। प्रिपरेशन करने का समय बीत गया, पूरा साल भर आप तैयारी करते आए हैं। अब जो छह दिन का जो समय अलॉट किया गया है हर एक टेस्ट सीरीज के बीच में, आप इसमें तैयारी कीजिए, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की तैयारी कीजिए और उसके बाद ही टेस्ट अटेम्प्ट कीजिए। इससे क्या होगा, एक तो आपका उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का जो रिवीजन है वो अच्छे से हो जाएगा और टेस्ट अटेम्प्ट करके आप अपना सेल्फ एनालिसिस कर सकते हैं कि आपने जो है कितना स्कोर किया और आपकी इस नंबर ऑफ स्टूडेंट के जो ग्रुप है उसमें कौन सा आपका रैंक आया, ठीक है। तो छह दिन का जो समय दिया गया, और देखेंगे अगर आप टेस्ट एंड कब हो रहा है, इकतीस जनवरी को, फरवरी में तो जनरली आपके एग्जाम हो जाते हैं, तो छह छह दिन का समय टेस्ट का टाइम शेड्यूल ही ऐसे ही बनाया गया है ताकि एग्जाम तक आपके सारे सब्जेक्ट रिवाइज हो सके। और इसमें देखिए, इसमें हर एक सब्जेक्ट का एक ही टेस्ट पेपर है। जबरदस्ती का भारत के इतिहास पेपर एक, भारत का इतिहास पेपर दो, भारत का इतिहास पेपर तीन, देखो इसमें सौ क्वेश्चन रहेंगे जो सेलेक्टेड रहेंगे। हर एक सब्जेक्ट का एक ही टेस्ट पेपर यहां पे बनाया जाता है। ये पहली बार नहीं है, अभी पिछले तीन चार साल से जो टेस्ट सीरीज कंडक्ट हो रहा है, ये यही टाइम, यही जो आपका टाइम टेबल है ऐसा ही रहता है, सब्जेक्ट ऐसे ही रहते हैं। हर एक सब्जेक्ट का एक ही टेस्ट पेपर बनता है जिसमें सेलेक्टेड क्वेश्चन रहते हैं, जो हंड्रेड क्वेश्चन रहते हैं ये सेलेक्टेड रहते हैं। और दोबारा फिर आप बोलेंगे कि भारत के इतिहास का फिर से होगा, नहीं, इसमें प्राचीन, मध्य और आधुनिक तीनों सब, तीनों आपके इतिहास कवर होंगे। यहां पे हर एक पेपर के आगे उसका पूरा का पूरा डिक्लेयर किया गया है कौन कौन सा टॉपिक उसमें कवर होगा, ठीक है। इसमें सारे सब्जेक्ट, और ये जो आपका जो टेस्ट है सीजीपीएससी, देखिए अब कुछ लोग बोलेंगे कि सर कौन कौन से टॉपिक कवर होगा, सीजीपीएससी का जो सिलेबस है वही सिलेबस फॉलो होता है, ठीक है। अगर अभी नया आपका नोटिफिकेशन नहीं आया, पुराना नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देखिए कि भारत के इतिहास में कौन कौन सा टॉपिक आता है, ठीक है। तो हर एक टेस्ट पेपर, हर एक सब्जेक्ट का एक ही टेस्ट होगा। भारत का इतिहास का भी टेस्ट एक बार होगा, भारत के भूगोल का भी टेस्ट एक बार होगा, एक बार हो रहा है और उसमें सेलेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे और उस एक अटेम्प्ट में आपको देखना है कि आपका रैंक कितना आ रहा है, ठीक है। देखो क्या होता है ना, जनरली अब नंबर ऑफ टेस्ट बढ़ा करके easy question, tough question mix up करके, देखो नंबर ऑफ टेस्ट बढ़ाने का क्या है, मैं चौदह को चौदह टेस्ट को चौबीस टेस्ट, अड़तालीस टेस्ट भी कर सकता हूं, लेकिन एक बार प्रिपेयर करो, एक बार रिवाइज करो और टेस्ट अटेम्प्ट करो, और उसके बाद तो फिर आपको एग्जाम देना ही है। एक ही टेस्ट पेपर से आपको पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हैं। छह दिन का समय है हर एक टेस्ट को अटेम्प्ट करने का, थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर करके टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिएगा। दूसरा चीज, अब कोई स्टूडेंट पूछते हैं कि सर क्वेश्चन का लेवल कैसा रहेगा, पहले से बता दे रहा हूं क्वेश्चन का जो लेवल है ये रहेगा आपका एवरेज।
एवरेज टेस्ट पेपर में कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया जा रहा, ठीक है। देखिए, बहुत से स्टूडेंट ये चाहते हैं कि सर हमें जो है नया क्वेश्चन मिले, लेकिन कभी भी किसी भी एग्जाम का क्वेश्चन पेपर उठा करके देख लेना, जो पिछला भी जो एग्जाम हुआ है, अगर 50 क्वेश्चन छत्तीसगढ़ से आ रहा है, मैं छत्तीसगढ़ जीएस की बात कर रहा हूं, तो उसमें से 35 क्वेश्चन जो है वो आपका एकदम जो आपने बेसिक जो जीएस पढ़ा है, जो छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन पढ़ा है, उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 5 क्वेश्चन यूनिक होंगे और 10 क्वेश्चन जो है वो लॉजिकली सॉल्व होते हैं। अब स्टूडेंट की डिमांड रहती है कि हमें जो है हर प्रकार से नया क्वेश्चन, अरे नया क्वेश्चन हम डालने के लिए डाल देंगे। ग्रंथ एकेडमी की इतनी मोटी मोटी पुस्तकें हैं, कोई भी एक रैंडम को, रैंडम टॉपिक को उठा करके रैंडम क्वेश्चन पूछना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमको नया एक्सपेरिमेंट नहीं करना है। अगर मैं पूरे के पूरे 100 क्वेश्चन अगर पूरा का पूरा न्यू क्वेश्चन डाल दूं, मुझे ही पता है कि कहां पे स्टूडेंट को फंसाया जा सकता है, कौन से नौ नए नए क्वेश्चन का स्टूडेंट को आंसर नहीं पता। अगर पूरा का पूरा 100 क्वेश्चन वैसे नया डाल दिया जाए जिसका एग्जाम से कोई लेना देना ही नहीं है, ऑटोमेटिकली आपका मोरल डाउन हो जाएगा। क्वेश्चन पेपर एवरेज सेट किया जा रहा है, जिसमें कुछ बेसिक क्वेश्चन भी होंगे, कुछ मीडियम रेंज के भी क्वेश्चन होंगे और कुछ यूनिक क्वेश्चन भी होंगे। 100 क्वेश्चन का अगर टेस्ट पेपर बनाया जा रहा है तो उसमें से 25 क्वेश्चन आपको यूनिक या नए क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है, पूरे के पूरे नए क्वेश्चन। देखिए, कभी भी क्या होता है ना, बहुत से आपके टेस्ट सीरीज होते हैं मार्केट में जो एकदम यूनिक क्वेश्चन लेकर के आते हैं और आपको लगता है कि एकदम नए नए क्वेश्चन देखने, अरे नए क्वेश्चन का क्या करेंगे आप? यही अंदाजा लगा लीजिए कि साल भर कोई भी एग्जाम कंडक्ट होता है, उस एग्जाम में किस प्रकार का क्वेश्चन फॉलो हो रहा है, पुराने ही ट्रेडिशनल क्वेश्चन को घुमा करके पूछा जाता है और वैसा ही इसमें फॉलो होगा इस टेस्ट सीरीज में, ठीक है। यूनिक क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। यूनिक क्वेश्चन कहां देखने के लिए मिलेगा? नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर में, छत्तीसगढ़ करंट अफेयर में, छत्तीसगढ़ बजट में, छत्तीसगढ़ इकोनॉमिक सर्वे में, यहां पर आपको कुछ नए क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे और नए क्वेश्चन का सेक्टर ही वही है। छत्तीसगढ़ हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री, इसमें भी कुछ नए क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, कुछ यूनिक क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन सारे के सारे क्वेश्चन नए होंगे ये नहीं हो सकता। हां, पुराने ट्रेडिशनल क्वेश्चन होंगे लेकिन वो भी जो है थोड़े से घुमा करके पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन है आपका, जो एवरेज लेवल पे इसमें क्वेश्चन पूछा जाएगा। दावा पत्ती, कोई एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पे डाउट है तो ध्यान दीजिएगा, यहां पे जो ऑथेंटिक सोर्स है ना, वो ऑथेंटिक सोर्स यहां पर ग्रंथ एकेडमी की पुस्तक और जो कोई क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर एग्जाम में अगर कोई क्वेश्चन आया है जिसका सीजीपीएससी ने उसको आंसर ले लिया है, भले ही ग्रंथ एकेडमी की पुस्तक में उसका कोई भी आंसर दिया गया हो, लेकिन सीजीपीएससी ने ऑलरेडी अपने प्रीवियस ईयर के एग्जाम में अगर उसका आंसर लिया है तो उसको ही ऑथेंटिक मानेंगे। जैसे कि छत्तीसगढ़ का वन क्षेत्र में कौन सा स्थान है, अब देखिए वनावरण के आधार पर तीसरा स्थान, वन क्षेत्र के आधार पर चौथा स्थान। छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा जो ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे जारी किया जाता है उसके वानिकी वाले चैप्टर के पहले ही पैराग्राफ में है, लेकिन वन क्षेत्र में पीएससी ने तीसरा स्थान लिया हुआ है और उसी को लेते चले आ रहा है, जबकि इकोनॉमिक सर्वे में चौथा स्थान दिया हुआ है।
तो कई बार क्या होता है कि ऑथेंटिक सोर्स को भी नहीं मानना पड़ता है, ठीक है। यानी कि जो आपका इकोनॉमिक सर्वे हो गया, ग्रंथ अकेडमी की पुस्तकें हो गई, कई बार पीएससी ने अगर कोई कोई क्वेश्चन का आंसर कुछ अलग लिया है तो उसी को लेकर चलना पड़ता है, ठीक। तो ये आपका क्वेश्चन का लेवल हो गया, ठीक है, और एवरेज क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो ये। लेकिन हाँ, ध्यान दीजिएगा, टेस्ट का रजिस्ट्रेशन 20 नवंबर तक है। 20 नवंबर के बाद भी आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, लेकिन जब तक तैयारी ना हो कि मैं टेस्ट अटेम्प्ट कर देता हूं या कर देती हूं, क्वेश्चन कैसा है देखने के लिए, ये ये गलती मत कीजिएगा। बिना तैयारी के कोई भी क्वेश्चन या कोई भी टेस्ट पेपर ऑनलाइन अटेम्प्ट करना समय की बर्बादी है। टेस्ट सीरीज है अपनी तैयारी जांचने के लिए, ठीक है। तो तैयारी जांचना है तो पहले तैयारी कीजिए। अगर कोई पर्टिकुलर डेट में, किसी एक डेट में आप टेस्ट नहीं दे पाते हैं तो अलग से दो दिन का समय निकाल करके पहले इसका तैयारी कर लीजिए, तब जाकर के टेस्ट दीजिए, लेकिन तैयारी करके देना है, ठीक है। अंधेरे में तीर चलाने वाला गलती नहीं करना है, ठीक। तो ये सारे के सारे टेस्ट के टाइम शेड्यूल है। अब ध्यान दीजिए कि आपको टेस्ट देना कैसे है। जैसे ही आप CGPSC e-pathshala का मोबाइल ऐप ओपन करेंगे तो सबसे पहले नीचे लिखा हुआ मिलेगा आपको स्टोर। वैसे तो आपका मेन जैसे ही मोबाइल ऐप आप ओपन करेंगे तो वहां पर रजिस्ट्रेशन का आपको पूरा डिटेल, वहां पर एक पोस्टर लिखा, पोस्टर बना हुआ मिलेगा, उस पोस्टर पर क्लिक करेंगे तो वहां से भी जाके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बाई चांस अगर आपको कोई भी जानकारी नहीं मिल रही है तो आप CGPSC e-pathshala के नीचे तरफ यहां पर लिखा हुआ है स्टोर, क्या लिखा है? स्टोर। इस स्टोर पे क्लिक करेंगे तो इस स्टोर में जाकर के आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। यहां पर मैं आपको छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा का रेफरेंस बता रहा हूं, क्योंकि अभी CGPSC e-pathshala जो का इसका जो प्री का जो टेस्ट सीरीज है ये शुरू हुआ नहीं है, तो इसमें आपको बताते बनेगा नहीं कि किस प्रकार से ऑनलाइन टेस्ट देना है, कहां से पीडीएफ डाउनलोड करना है, ये सारा इन्फॉर्म है, क्योंकि अभी तक अपलोड हुआ ही नहीं है। इसलिए छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का जो टेस्ट सीरीज हमने कंडक्ट कराया था उसका रेफरेंस लेते हुए चल रहा है कि किस प्रकार से ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट करना है, कहां से पीडीएफ डाउनलोड करना है, किस प्रकार से टेस्ट ज्वाइन करना है, ये सारा डिटेल आपको इसी के थ्रू बताऊंगा। तो जैसे आपने सीजीपीएससी प्री का जैसे टेस्ट सीरीज का रजिस्ट्रेशन कराए आप कराएंगे तो यहां पर आपको स्टार्ट लर्निंग लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है, स्टार्ट लर्निंग। इस स्टार्ट लर्निंग पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है, आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। इस यहां पर लिखा हुआ मिलेगा आपको क्या, कंटेंट। क्या लिखा हुआ मिलेगा, कंटेंट। ओवरव्यू के साइड में यहां लिखा हुआ मिलेगा आपको कंटेंट। इस कंटेंट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। ये देखिए, ये है कंटेंट। जैसे ही आप कंटेंट पे क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। अब ये जो आपको वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, ये वीडियो भी इसमें अपलोड होगा। इसके साथ साथ एक फोल्डर बना होगा ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट, एक फोल्डर बना होगा आपका टेस्ट पीडीएफ, और एक फोल्डर और एक पीडीएफ इसमें अपलोड होगा जिसमें पूरा का पूरा इस टेस्ट सीरीज का टाइम शेड्यूल उसमें दिया गया है कि कौन कौन से डेट में कौन कौन सा टेस्ट सीरीज होने वाला है, तो वो टाइम शेड्यूल भी इसमें दिया गया है।
तो देखिए इसमें फोल्डर बना हुआ है ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट, यहां पर आपको ऑनलाइन टेस्ट मिलेगा जो कि सुबह साढ़े आठ बजे अपलोड हो जाएगा। ठीक है, सुबह साढ़े आठ बजे टेस्ट अपलोड हो जाएगा। यहां पर आपका टेस्ट पीडीएफ का ऑप्शन है। टेस्ट पीडीएफ जो है ये शाम को सात बजे अपलोड होगा, यानी कि रिजल्ट आने के बाद। ठीक, अब जैसे कि मान लीजिए आप जो है ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट पे क्लिक करेंगे, तो ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ओपन होगा। अब जिस जिस डेट में जो जो टेस्ट है, क्योंकि इसमें तो सारे टेस्ट आपका अपलोड हो चुके हैं, पर्टिकुलर डेट में जो है आपके टेस्ट इसमें अपलोड होंगे। यहां पे आपके अटेम्प्ट का ऑप्शन देगा। क्या ऑप्शन देगा? अटेम्प्ट। जैसे ही इस अटेम्प्ट पे क्लिक करेंगे आपका टाइमर हो जाएगा ऑन। ठीक है, आपका टाइमर ऑन हो जाएगा। ठीक, टाइमर ऑन हो जाएगा और इसके थ्रू आप टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, टेस्ट को देकर टे, टेस्ट में आप जैसे ही अटेम्प्ट कर लेंगे, ये टेस्ट कितने बजे शुरू हो जाएगा? सुबह साढ़े आठ बजे डेट वाइज, डेट वाइज। ठीक, शाम को सात बजे आपका पीडीएफ अपलोड होगा। पीडीएफ जो है ये कौन से फोल्डर में आएगा? नीचे वाले फोल्डर में, जिसमें आपका टेस्ट पीडीएफ लिखा हुआ है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, हर एक टेस्ट के साइड में यहां पर एक सर्कल बना हुआ है। ठीक है, हर एक टेस्ट पीडीएफ के साइड में यहां पे सर्कल बना हुआ है। इस सर्कल पे क्लिक करके, इस सर्कल पे क्लिक करके आप टेस्ट पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। लेकिन ये टेस्ट जो है, टेस्ट का जो पीडीएफ है, ये पर्टिकुलर टेस्ट डेट के इवनिंग में सेवन पीएम ही अपलोड होगा। ठीक है, सात बजे के बाद ही ये अपलोड होगा। बाकी ये टेस्ट पीडीएफ रहेगा इसमें। तो ये जो आपका टेस्ट पीडीएफ है, ये साइड में देखिए सर्कल बना हुआ है, कुछ ऐसा सिंबल है, ऐसा सर्कल है और डाउन एरो है। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे आपका टेस्ट जो पीडीएफ है ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, देखिए दूसरा चीज, किसी भी टेस्ट के दौरान स्क्रीनशॉट लेने का कोशिश मत कीजिएगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट या कोई शेयरिंग ये कोशिश मत कीजिएगा। ये जो आपका जो टेस्ट सीरीज है, ये जो मोबाइल ऐप है, मोबाइल ऐप आपको ब्लॉक कर देगा। ठीक है, अगर आप देखेंगे ये जो जितने भी फोटो है ना, ये दूसरे मोबाइल से हमने खींचा हुआ है। हम इसमें स्क्रीनशॉट, हम खुद भी इसमें स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते, वरना हमारा पर्टिकुलर नंबर ब्लॉक हो जाता है। ये हमने एक मोबाइल लेकर के दूसरे मोबाइल से फोटो क्लिक किया है करके इतना धुंधला दिख रहा है आपको। तो इसमें स्क्रीनशॉट लेने का ट्राई मत कीजिएगा, ना ही ऑनलाइन टेस्ट अटेम्प्ट के दौरान या फिर आप जो है किसी भी वीडियो के दौरान। ये जनरली जो है ये पूरा ऐप ही प्रोटेक्टेड है, इसमें screen recording, screen sharing, screenshot ये सारी चीजें नहीं की जा सकती, ये ऐप आपको ब्लॉक कर देगा।
ठीक है, तो ये गलती मत कीजिएगा, पहले से बता दे रहा हूं। ठीक, तो ये सारा प्रोसेस है आपका टेस्ट का। पहले प्रिपेयर कीजिए, उसके बाद ही टेस्ट अटेम्प्ट कीजिएगा। अंधेरे में तीर नहीं चलाना है। छह दिन का समय है, सफिशिएंट समय है हर एक टेस्ट पेपर का प्रिपेयर करने के लिए, हर एक सब्जेक्ट का प्रिपेयर करने के लिए। टेस्ट में जितने भी सब्जेक्ट इसमें शामिल किए गए हैं, लगभग लगभग आपका पूरा सिलेबस इसमें कवर हो जाता है। तो इत्मीनान से समय निकाल करके जो छह दिन का जो समय है, उस छह दिन के समय में अपना प्रिपरेशन अच्छे से करके ही टेस्ट दीजिएगा। ठीक है, चलिए।